अस्सलाम वालेकुम जी। सो इस मॉड्यूल में हम लोग photoshop स्टार्ट करें और देखेंगे कि photoshop की क्या इम्पोर्टेंस है, आप लोग photoshop को यूज़ करते हुए क्या-क्या कुछ बना सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और इसके अलावा photoshop के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें, मोस्ट कॉमन चीज़ें कौन सी हैं जिसका आपको लाज़मन पता होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। So without wasting any time let's get started. जी, तो यहाँ पे photoshop का जो होम पेज है वो मेरे सामने ओपन है। आ, इसके अलावा जी आपको यहाँ पे कुछ रीसेंट फाइल्स नज़र आएंगी। आ, इसके अलावा आपको कुछ ट्यूटोरियल के लिंक्स नज़र आएंगे, ठीक है। अगर आप लेफ़्ट साइड पे देखें तो आपको कुछ और मज़ीद बटन्स नज़र आएंगे। आप क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट करना चाह रहे हैं, कोई पीएसडी फाइल ओपन करना चाह रहे हैं, राइट। सो इसके बाद जो सबसे पहला स्टेप है वो ये है कि फ़ाइल में जाके आप यहाँ से भी न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हैं और ये जो बटन आपके सामने है यहाँ से भी आप एक नई फ़ाइल क्रिएट कर सकते हैं। सो यहाँ से जाके एक नई फ़ाइल क्रिएट करते हैं। तो थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि आपके सामने जो डैशबोर्ड है it's very similar to Adobe Illustrator, लेकिन एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आपके साथ डिस्कस करने वाली है वो हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो फ़ाइल का नाम है, आप फ़ाइल का नाम कोई भी सेट कर सकते हैं जिस तरह के प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक विड्थ हाइट नज़र आएगी, ये भी अंडरस्टूड सी बात है। ये जो आपका कैनवस है ये उसका साइज़ है। तो इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे स्केल है, ठीक है। आप पिक्सल के अंदर क्रिएट कर सकते हैं अपना कैनवस, इंचेस, सेंटीमीटर्स, मिलीमीटर्स, तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है प्रोजेक्ट की आप उस स्केल को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद ओरिएंटेशन है, रेजोल्यूशन है, ठीक है जी। आ, इसके बाद यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, दैट इज़ कलर मोड। और यहाँ पे इस वक्त हम आर जी बी को देख रहे हैं, आ, तो इसके सामने आपको नज़र आएगा eight bit, sixteen bit and thirty two bit, ठीक है। इन तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं। इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर लेता हूँ। मैंने एक डॉक्यूमेंट क्रिएट किया हुआ है, हम उसी डॉक्यूमेंट में जाके इस कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो कॉन्सेप्ट हमारे पास क्या है जी कि 8 bit images क्या होती हैं, 16 bit और इसके अलावा 32 bit, इन तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं, ठीक है जी। So it's very very important. सबसे पहले देख लेते हैं कि 8 bit है क्या चीज़। तो अगर हम 8 bit को कैलकुलेट करें, वन bit is equal to two, ठीक है। अगर आपको वन बिट की वैल्यू चाहिए तो आपने क्या किया, आपने टू रेज टू पावर वन, अगर आप मैथमेटिक्स जानते हैं तो आपके पास आंसर आया टू, ठीक है। अगर आपने दो bits की वैल्यू जाननी है तो आप करेंगे two raise to power two is equal to four, ठीक है जी। बिल्कुल इसी तरह जब हमने 8 bit की वैल्यू जाननी है तो two raise to power eight is equal to, ये हमारे पास आ जाएगा जी टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है। ये टू फिफ्टी सिक्स क्या चीज़ है? आ, जैसा कि आपको पता है कि जो स्क्रीन्स के ऊपर आपको कलर्स नज़र आ रहे हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे रेड कलर नज़र आ रहा है, ऑरेंज, ग्रीन, तो जितने भी कलर्स हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर वो तीन कलर से मिलके बनते हैं, that is R G and B, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एक सर्कल लगाता हूँ, मैं कहता हूँ दिस इज़ आर, एक और सर्कल लगाता हूँ दिस इज़ जी, और एक और सर्कल लगाता हूँ दिस इज़ बी। तो इन तीन कलर से मिलके कुछ मज़ीद कलर्स बनेंगे। फॉर एग्जांपल ये एक डिफरेंट कलर है, ये एक डिफरेंट कलर है, ये एक डिफरेंट कलर है, and this is a complete white colour, ठीक है। और अगर हम इन तीनों कलर्स को बिल्कुल सेपरेट कर दें तो हमें एक और कलर मिलेगा, दैट इज़ ब्लैक, ठीक है। तो हमारे पास कितने कलर्स हो गए, one two three four five six seven और एक ब्लैक, एट कलर्स, ठीक है। आर जी बी जब बिल्कुल solid colours, for example solid red colour, solid green, solid blue colour जब आपस में मिल के बनते हैं तो हमें सॉलिड एक और कलर मिलेगा, तो सॉलिड एट कलर्स हमें मिल मिलते हैं। लेकिन जब हम 8 bit इमेज की बात करते हैं तो जो रेड कलर है 8 bit इमेज के अंदर रेड के 256 शेड्स हैं, ठीक है। आपको एक डार्क रेड नज़र आएगा, फिर उसके अंदर अगर हम वाइट मिक्स करते जाएं तो आपको डिफरेंट जो रेड की हैं वो 256 शेड्स मिलेंगे। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम ग्रीन कलर की बात करें, इसके भी आपको 256 शेड्स मिलेंगे 8 bit इमेज के अंदर। और अगर हम ब्लू की बात करें, इसके भी आपको 256 शेड्स मिलेंगे 8 bit इमेज के अंदर। तो अगर हम लोग 256 मल्टीप्लाई 256 मल्टीप्लाई 256 करें तो हमारे पास आंसर आता है 16.8।
मिलियन। इसका मतलब है कि जब रेड, ग्रीन और ब्लू मिलते हैं तो they can actually create one sixteen point eight million of colours. तो जब आप 8 बिट इमेज यूज़ कर रहे होते हैं सो उसमें आपको इतने सारे कलर्स नज़र आ सकते हैं, ठीक है, इतने सारे कलर्स मिलके आपकी इमेज क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर हम 16 बिट इमेज की बात करें तो two raise to power sixteen इसका आप आंसर निकाल सकते हैं, और जो भी इसका आंसर आएगा उसको 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो उसके बाद आपके पास जो भी आंसर आएगा तो 16 बिट, अ, जो इमेज है उसके अंदर इतने पॉसिबल कलर्स हो सकते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही 32 बिट, ये कोई अंदाज़ा है, अ, ट्रिलियंस के अंदर, ठीक है, आपको ट्रिलियंस के अंदर इसका आंसर मिलेगा। और 32 बिट का भी ऐसे ही आप कैलकुलेट कर सकते हैं और आपको पता चलेगा कि अगर आपके पास 32 बिट इमेज है तो उसके अंदर क्या पॉसिबिलिटी है कलर्स की। लेकिन एक रिसर्च ये कहती है कि जो ह्यूमन आई है, uh, that can only differentiate around 10 million of colours. मतलब कि अगर आप 8 बिट इमेज को भी देख रहे हैं तो इसके अंदर भी कलर पॉसिबिलिटीज़ कितनी हैं, 16.8, और उसमें से भी आप मैक्सिमम 10 मिलियन तक कलर्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, बाकी 6.8 मिलियन कलर्स आप फिर भी नहीं देख सकते जो एक ह्यूमन आई है। तो अगर आप 16 बिट इमेज की, अ, कलर कॉम्बिनेशंस की बात करें सो ये ट्रिलियंस के अंदर है और ये उससे भी ज़्यादा है। सो आप ये वाले बाकी कलर्स कैसे देख सकेंगे? तो इसका एक बड़ा सिंपल सा आंसर है, आप 8 bit image, 16 bit image और 32 बिट इमेज अगर इकट्ठी आपके सामने प्लेस्ड हैं so you can not differentiate between these images. आपको नहीं पता चलेगा कि 8 बिट, 16 बिट और 32 बिट इमेजेस में क्या डिफरेंसेस हैं। लेकिन जब आप photoshop के अंदर अपनी इमेजेस को एडिट करेंगे सो वहाँ पे आपको एक बड़ा मेजर डिफरेंस नज़र आएगा। जब आप डिफरेंट लेवल्स अप्लाई करेंगे, आप डिफरेंट एडजस्टमेंट लेयर्स को अप्लाई करेंगे अपनी इमेज के ऊपर और उसको एडिट करना चाहेंगे तो कुछ एडजस्टमेंट लेयर्स अप्लाई करने के बाद, कुछ प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करने के बाद आपको फिर एक बड़ा मेजर डिफरेंस नज़र आएगा 8 बिट, 16 बिट और 32 बिट इमेज के अंदर। आपको जेपैग इमेज कहीं से भी मिलेगी, आप अनस्प्लैश से डाउनलोड करते हैं, आप किसी और रॉयल्टी फ्री वेबसाइट जो इमेजेस प्रोवाइड कर रही है उसे डाउनलोड करते हैं, आपको हमेशा जेपैग 8 बिट में ही मिलेगा because JPEG do not support 16 bit और 32 बिट। ठीक है जी। तो इसके लिए ज-, अगर आप D S L R use करते हैं तो उसमें आपके पास एक ऑप्शन होती है कि आप जो इमेजेस कैप्चर कर रहे हैं आप उसको रॉ फॉर्मेट में सेव करें, एंड ये पॉसिबिलिटी है कि वो 16 बिट या 32 बिट में उसको सेव करेगा और फिर आप इस रॉ इमेज को बड़ी आसानी से और बड़े अच्छे तरीके से एडिट कर सकते हैं photoshop के अंदर। ठीक है, सो अगर आप किसी वेबसाइट से डाउनलोड कर रहे हैं तो ये बड़ी अंडरस्टूड सी बात है कि आपको 8 बिट इमेज मिलेगी क्योंकि वो जेपैग इमेजेस होती हैं। लेकिन अगर आप ख़ुद फ़ोटो शूट कर रहे हैं तो अपने कैमरे में आप एक प्रॉपर्टी सेट कर सकते हैं रॉ। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये मेरे सामने आ, कुछ स्क्रीन्स ओपन है D S L R cameras की। तो अगर हम इस इमेज को देखें तो यहाँ पे आपको एक फ़ाइल फॉर्मेट नज़र आएगा रॉ, एक रॉ एंड जेपेग और एक सिर्फ जेपेग। तो अगर आप इसको रॉ पे सेट कर दें या रॉ एंड जेपेग पे कर दें तो इसमें आप रॉ वाली फ़ाइल को यूज़ कर सकते हैं फ़ोटो एडिटिंग के लिए। ठीक है जी, तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था कि 8 बिट, 16 बिट और 32 बिट इमेजेस में क्या डिफरेंस है। सो ये अंडरस्टूड सी बात है कि अगर तीनों इमेजेस इकट्ठी प्लेस्ड हैं सो यू कैन नॉट डिफ्रेंशिएट कि इसमें से 32 बिट कौन सी इमेज है, 16 बिट कौन सी है और 8 बिट कौन सी है। सो आई बिलीव कि आपको इस कॉन्सेप्ट की समझ आई होगी। Let's continue learning more about Photoshop in the very next lesson. Thank you so much.